नमस्कार दोस्तों मेरा नामे आसुतोस आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल एटुजेड इपार्ट साला में मेरे साथ में इस वीडियो में आप UPPSC स्टाफ नर्स का जो आपने सभी ने कन्वेंशनल फॉर्म समिट कर लिया होगा मैंने कुछ पोल आया था जिसमें 20,000 कंडिडेट थे 20,181 कंडिडेट थे जिनको कन्वेंशनल फॉर्म फिल करना था और वहाँ पर भेजना था उमीद करता हूँ सभी ने अपना फॉर्म फिल कर लिया होगा सही सही और उसके बाद भेज भी दिया होगा ठीक अब उसका उमीद है बहुत ही फीमेल इसमें कितनी कंडिडेट हैं टोटल 20,181 में उन्होंने कुछ ऐसा क्लियर किया नहीं था उसके लिए उन्हों को बहुत सारी लोगों ने मुझसे कहा था कि आप सार इसमें पोल करा दीजिए जिसमें हमें ये चीजों का थोड़ा सा कंफर्म हो जाए या थोड़ा सा अंदाजा लग जाए अब मैंने इसी तरीके से आप मैंको पोल डाले थे जिन्होंने अभी तक वोट नहीं किया है वो जरूर इसके बाद और वोट कर ले जाके तो उससे एकदम सही सही और ज़्यादा अच्छा अंदाजा लग जाएगा ठीक लेकिन अभी तक यतने लोग पास उए है जो यू पी से हैं या अधर स्टेट के कौन सेुटेके कितने कंडिडेट पास हुए है अगर ने सही सही अपना इसमें वोट किया हुआ है तो यह आपी के वोट किया उपर आधारे रिजर्ट है इस पे उसमें कोई 100% से उटी आप इसको मत मानिएगा कि नहीं एकदम आयोग का यही है नहीं जैसा आपने वोट किया है उसी हिसाब से यह रिजर्ट भी मैं आपको बता रहा हूं जैसे कि मैंने पूछा दा कि कितने फीमे सीख उटा दीजिए और सीडे सीडे राउंड फीकर में अगर इसको बीस हजार भी मान लेते हैं तो बीस हजार का तैईस परसेंट और बीस हजार का 77 परसेंट जो है वो हमारा फीमेल हो जाएंगे और तैईस परसेंट मेल हो जाएंगे तो हमारा तैईस परसेंट कितना होत तो चारह जारचैसो यह चारहजारक्षैसो आपके कितने वीश जार टोटलंडिट में लगभग जो है वहwater चारहजार छेसओ मेलेधि और सेवगनी परिसंट जो है वहgus female candidate हैं तो वो female candidate कितना हो जाएगा 77 pack का लगभग लगभग ये आपका पंदा 6400 candidate जो है इन में से 20,180 में लगभग इतने candidate आपकी female candidate ते उन की seats भी जादा है और male की seat भी कम है ठीक तो इस लिए उनके candidate कब लिये गए हैं और फीमेल की सीट ज्यादा होने का करा उनकी कंडिडेट भी ज्यादा सेलेक्ट की किये गए है ठीक चलिए आगे बढ़ता हैं आगे देखेंगे हमारा दूसरा पॉल पिर आगे क्या था आगे अब जो हमने मेल जान लिया फीमेल कितनी है वह जान लिया तो इसमें हमने एक दूसरा आगे पॉल डाला था जिसमें लगबग 1500 लोगों ने वोट किया और ये एक अच्छा खासा अकड़ा होता है एक दम सही बात तो ये बताएं तो ये एक बहुत अच्छा खासा अकड़ा है 20,000 में से 1500 लोगों ने अगर वोट किया हुआ तो इसको एक अप्रॉक्सिमेटली हम एक अपना एक पॉल सही मान सकते हैं और उस हिसाब में आप देखे 46 सौगर हैं तो उसमें 28 परसेंट जो हैं वो यूपी और अधर इस्टेट वाले हैं इसको मानने पर हमें 28% हमारा 400 का कितना हो जाएगा 1288 यह केंडिडेट जो है वो हमारे अधर इस्टेट और जनरल केडिगरी में काउंट होंगे जो की हमारे मेल केंडिडेट में हैं और 7% उसमें EWS वाले में उनका क्या होगा 322 केंडिडेट होंगे ऐसे और OBC वाले जो है वो 46% है यह अपना कितना हो जाएगे 2160 यह सब 2400 काई है क्योंकि 2400 टोटल कैंडिडेट मेल हमारी सेलेक्ट हो रहा है तो उसमें से हमारा 2160 हो जाएगा और SC कंडिडेट कितने हैं? C candidate हमारे 736 candidate जो है वो हमारे लगबग आपके 16% से स्का C candidate हो जाएंगे और इसी प्रकार से स्ट कंडिडेट को अगर रेखा जाए तो वो हमारे कितने हो जाएंगे यह हमारे 12 candidate जो हैं वो है C candidate हो जाएंगे ठीक तो यह category वाइस आपके select हो हैं male candidate जो है वह आपके हैं जो पंद्रा सो वोट किये गए हैं male candidate के द्वारा तो इसमें आपका जो है लगबग इस तरह से आकड़ा हमारा इस तरह से समझ में आता है अगर यह सबी ने आपने सही से वोट किया हुआ है तो ठीक उसी वे बेस पर ही हम बता भी रहे हैं इसको अब देखे female लगबग यह देखे female ने अटारा सो वोट कर रखे हैं अटारा सो ठीक तो अब लगबग अटारा सो में देखिए female candidate जो यू आर है general की है और other state की है वो 26% है और EWS candidate जो है वो 8% में आ रही है और OBC जो है वो 47% आ रही है और ST candidate जो है वो हमारी 17% है फिर उसके बाद में ST candidate जो है वो 1% है ठीक अब हमने अभी पीछे देखा था कितना था देखिए पीछे था हाँ यह 15,400 ठीक तो 15,400 यह हमारी female candidate है total जो हमारी सेलेक्ट हुई है ठीक अब इसको category वाइज अगर डिवाइट करते हैं तो 26% तो 154 से गुणा कर देंगे 26 में तो यह हमारा female candidate कितनी आ जाएंगी 26% यह आ जाएंगी 4004 candidate ठीक 4004 candidate जो है यह हमारी general की योग में फिर उसके बाद OBC के में 47% है यह कितना हो जाएगा हमारा 7,238 candidate जो है यह female candidate जो OBC category की select हुई है और उसके बाद में आगे बढ़ते हैं SC category की जो है वो हमारी 17% है 17% कितनी हो जाएंगी यह आपकी 26-18 candidate जो है यह हमारी SC category की है फिर 1% candidate जो है वो ST category में है 154 जो है वो ST category में select हुई है document verification के लिए और अब उनका जो है conventional form भी फिलो करके पहुच भी गया होगा उमीद करता हूँ ठीक चलिए आगे बढ़ते हैं आगे देखते हैं तो आगे जो है हमारा क्या आता है कि कुछ लोगों को ने कहा था इस तर एक category wise पूरा पूरा वोट कराईए category wise नहीं इसमें कि किस state के कितने किंडिडेट सक्सेस हुए है कितने लोग हुए है कुछ लोग कह रहे थे राजस्थान के बहुत जाता है कुछ कह रहे थे दिल्ली के बहुत जाता है तो उस तरह से हमने एक पॉल इसमें भी कराया था अब इसमें देखे ये 17 वोट किये गए हैं लोगोंने अब इसमें कितने राजस्थान वालोंने भाग लिया कि नहीं लिया यह भी इसमें बहुत सारे डिपेंड करते हैं यह चीज लोग की नागार आप लोगोंने सही सही किया हुआ है और इसमें सभी चीजे सही है तो देखते हैं इसको 86% जो है यूपी के कंडिडेट कर इसमें सेलेक्ट हुए है ठीक तो आपका कितना था 20,181 इसको हम फिर से 20,000 ही अगर मान लेते हैं तो इसमें 86% जो है वो यूपी के ही हैं और 7% जो है वो राजिस्थान के हैं 2% देली के हैं और 1% जो है एंपी के हैं और 3% जो है वो और इन सब इ इमेल दोनों का है इसमें अलग अलग नहीं है मेल और फिमेल दोनों लगबग 17,200 जो हैं वो यूपी के ही कंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं 7% है जो 1400 कंडिडेट जो है वो राजिस्थान के कंडिडेट का सेलेक्ट हुए हैं फिर उसके बाद में देली के जो हैं वो हमारे 400 क और एक परसेंट MP के हैं जो 200 कंडिडेट हैं उसके बाद में 600 कंडिडेट लगबक जो है वो हमारे आधर इस्टेट के हैं ठीक आप देखे जो यह हमने आपको रिजर्ट तो अभी बता दिया अब इस वीडियो को जितने लोग भी देख रहे हैं अगर आप लोग देखते हैं वीडियो को। तो आप जाके खुद इसमें पॉल कम्यूनिटी टैब में जाईएगा यूट्यव चैनल पर जाएंगे अब تو उसके बाद में आप एक मुझाइटी टैब है। उसमें आपको यह सारे पॉल मिल जाएंगे। उसमें आगर चाहें तो आप सभी हुआ है तो अगर आप चाहते हैं कि यहां एकदम एक्जैक्ट नमबर पता चलें तो आप जा करके इसमें कम्यूटी टैब में चैनल पे जब जाएंगे तो कम्यूटी टैब होती है उपर वीडियो प्ले लिस्ट और इस तरह से सब चीज़े लिख कियाती है उसमें कम्यूट जब क्लिक करेंगे तो उसमें आपको सारे पॉल मिल जाएंगे आप ज्याकर वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करई है subscribe करिए channel को, कुछ लोग को share भी video करिए और अगर किसी topic पर video चाहते हैं तो जरूर comment करिए इसमें, मैं उस पर आपकी पूरी में help करूँगा और पूरी मदद करूँगा, मिलते हैं अगले वीडियो में, अगले वीडियो में झाल, और अाल, छिया पानल, वीडियो में